इस वीडियो में बताए गए टिप्स हर एक Attractive इंसान को पता है, वो ये टिप्स फॉलो करता है तभी तो वो बनता है एक Attractive पर्सन। हाय गाइस, मेरा नाम है वरदान और चलो यार पता लगाते हैं कि एक Attractive पर्सन ऐसी कौन सी grooming tips को फॉलो करता है जिसकी वजह से वो एक Attractive पर्सन बनता है। ये वीडियो उनके लिए भी है जिसको ये टिप्स, ये जो मैं टिप्स बताऊंगा ये सारे टिप्स उनको पता है। इससे ये चीज़ पता चलेगी कि असल में वो अट्रैक्टिवनेस की कितने करीब है। तो शुरू करते हैं हमारे टिप नंबर वन से, जो कि है अपने बालों को अच्छे से ट्रिम करना है। ये वाले बालों को तो अच्छे से ट्रिम करना ही है। ये वाले बाल जब भी, भी लंबे हो रहे होते हैं, स्प्लिट एंड्स कटवाने हैं इनके, और एक मेंटेन करके एक हेयर स्टाइल रखनी है, अच्छी से हेयर स्टाइल रखनी है, ठीक है। और सबसे ज़रूरी चीज़ है बाल सिर्फ ये नहीं, नाक के बाल भी आ रहे होते हैं उनको भी काट के रखना है। नाक के बाल जो अगर आपके निकल रहे होंगे, कान से बाल निकल रहे होंगे, तो वहाँ से तो अट्रैक्टिवनेस आपसे इतनी दूर रहेगी ना, मतलब आपने अच्छा बन रखो, बिल्कुल सब कुछ सही है, अगर ये चीज़ आ रखी होगी तो बहुत ज़्यादा बेकार लगेगी। बियर्ड को अच्छे से मेंटेन करके रखना है, ऐसे नहीं है तुम्हारी बियर्ड यहाँ से निकल रही है वहाँ से निकल रही है, जिसकी बियर्ड आती है उसको, उसको अच्छे से रखना चाहिए। और सबसे ज़रूरी चीज़ है अब चेस्ट के बाल, चेस्ट के बाल भी कईयों के ऐसे दिख रहे होते हैं, तो अगर आप चाहते हो कि अपना एक ये शर्ट का बटन ऊपर वाला ओपन करके रखो, ठीक है, अपनी क्लीवेज शो करो जिससे आप सेक्सी दिखते हो, अगर ये चीज़ करना चाहते हो तो मतलब अनिल कपूर मत बनो, अपने बाल मत दिखाओ चेस्ट के, ठीक है, उसको भी क्लीन कर दो। और सबसे ज़रूरी, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जो कि, अ, ये, ये टिप मैंने काफ़ी नोटिस किया है, ठीक है। मैं काफ़ी मतलब एक टाइम मैं बस में ट्रैव-, ट्रैवल कर रहा था तो एक लड़के को मैंने देखा, वो काफ़ी अच्छा दिख रहा था, ऊपर से बहुत अच्छा दिख रहा था, मतलब आप उसे देख के कोई लड़की होगी एकदम से पट जाएगी, ठीक है, <laughs> मैं लड़की नहीं है, तो एकदम से पट जाएगी। लेकिन जब मैंने उसके ऐसे ओवरऑल ऊपर से लेके नीचे देखा तो उसने शूज़ पहन रखे थे, शूज़ के ऊपर हाई राइज, अ, जीन्स पहन रखी थी उसने, तो उसकी ना पैरों के अंदर से ना बाल ऐसे निकल के बाहर आ रहे थे। अगर आप ये मिस्टेक करते हो, अगर आपकी पैंट जो है फोल्ड करते हो या पैंट आप ऊपर पहनते हो थोड़ा सा, मतलब आपका, आपका जो है पैरों का नीचे वाला एरिया दिखता है, ठीक है, तो उसमें से जो बाल निकल रहे होते हैं ना उसको क्लीन कर दिया करो। रेजर ले लिया करो, मैं तो रेजर से कर देता हूँ, ठीक है, तो वो क्लीन कर दिया करो, वो अच्छा नहीं लगता है, मतलब ओवरऑल तुम्हारे जो ड्रेसिंग सेंस है ना उसकी बैंड बज जाती है। तो लड़के ने जो बैंड बजाई ना, मतलब फिर तो कोई लड़की नहीं आएगी उसके पास, इस वजह से मैं गारंटी दे सकता हूँ, ठीक है। तो वो चीज़ बहुत ज़्यादा बेकार दिखती है, ये चेस्ट का जो बाल दिख रहे होते हैं वो, और जो पैरों से बाल निकल रखे हैं वो, तो बाल जो भी जहाँ पे भी निकल रहे हैं उसको कर दो। और अपनी आईब्रो को भी वेल मेंटेन रखो। अपनी आईब्रो अगर जिनकी बीच से ऐसे आ जाती है उसको मिक्स मत होने दो, ठीक है, अच्छे से, अ, इसको मेंटेन करो। अपने जहाँ पे हेयर ड्रेसर के पास जाते हो अपनी आईब्रो बनवाओ, ठीक है। ये सिर्फ लड़कियों का काम नहीं है, लड़कों का भी काम है। अगर आपकी हेयर, ये जो आईब्रो है ना, ये इधर उधर निकल रखे होंगे, ऐसे ऐसे बाल निकल होंगे, मोटी आईब्रो होगी, ठीक है, तो वो अच्छी नहीं लगेगी अगर जितने ज़्यादा बाल होंगे, ठीक है। वही जो एक्स्ट्रा बाल निकल रखे होते हैं वो बाल सारी कुछ सारी इमेज डाउन कर देते हैं, सब कुछ ख़राब कर देते हैं। इसलिए बालों को मतलब जहाँ से भी जो भी बाल इधर उधर निकल रहे हैं, ज़्यादा निकल रहे हैं, गंदे लग रहे हैं, इस चीज़ पे ध्यान दिया करो, खुद ही ध्यान दिया करो यार। ये चीज़ खुद भी ऑब्जर्व हो जाती है अगर आप करने लगोगे तो, ठीक है, काट दिया करो। नंबर टू टिप है, अपने जो नाखून होते हैं ना, नेल्स होते हैं, ठीक है, इनको काट दिया करो टाइम टू टाइम। लड़कों को मैंने बहुत देखा है ऊपर से लेके नीचे तक अच्छे बन रखे होंगे, लेकिन नाखून जब हाथ ऐसे हाथ मिलाओ उनसे या हाथ उनके देखो तो नाखूनों में उनके जो है वो गंदगी फंस रखी होती है, जो कि बहुत ज़्यादा ऐसा मतलब अनहाइजीनिक लगती है ना, तो वो अट्रैक्टिवनेस से तो दूर है यार। तो ये सबसे बड़ी grooming मिस्टेक है। तो अपने नाखून टाइम टू टाइम काटा करो, हर वीक में काटा करो, ठीक है। और ये नाखून को साफ रखा करो अच्छे से। एक नेल फाइलर भी ले लिया करो या नील कटरी अच्छा से ले लो, फिर फाइलर होता है, ठीक है। प्रॉपर मेंटेन करके रखा करो अपने हाथों को, तब जाके अच्छी grooming रहेगी तुम्हारी। थर्ड टिप है ब्रश करना। मतलब अब तुम लोग बोल रहे हो कि यार ब्रश करना इतनी बेसिक टिप हमको बता रहे हैं, हम डेली ब्रश करते हैं, ठीक है। लेकिन मेरे भाइयों मुझे पता है कि तुम लोग सुबह ब्रश करते हो, लेकिन रात को ब्रश करने में बहुत आलस आता आता है ना। एक टाइम पे मुझे भी आता था, लेकिन नहीं नहीं धीरे धीरे मैंने ये हैबिट डाली कि नहीं दांतों की केयर करनी है, क्योंकि मेरा एक दोस्त है, ठीक है, वो रात को ब्रश नहीं करता था, कभी कभी तो सुबह भी नहीं करता था, ठीक है, वो इतना <laughs> लेजी था। और अब उसके ना दो दांत यहाँ के ऊपर के डॉक्टर ने निकाल लिए हैं, कैविटी हो गई थी और भी बहुत प्रॉब्लम्स हो गई थी, अभी उसको दांतों की प्रॉब्लम है। तो अगर तुम चाहते हो ना दांतों में प्रॉब्लम ना आए, ठीक है, क्योंकि हमारी स्माइल है, हमारा मुंह ही सब कुछ है, ये नहीं रहेंगे तो भाई बुढ़े लगोगे, ठीक है, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो अपने दांतों की केयर करा करो। और रात को ब्रश करना इतना ज़्यादा ज़रूरी है ना, पता है, रात को ब्रश करना सुबह ब्रश करने से ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दिन भर जब हम कुछ खाते हैं ना, ये तो मुंह में जम रहता है और फिर हम सो जाते हैं तो रात भर रहता है, तो उससे कैविटी बनने का चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। रात को ब्रश करना इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सुबह ब्रश करने से, इसलिए रात को सुबह भी करा करो। ऐसा नहीं कि अब तुम मतलब रात को करोगे और सुबह नहीं करोगे, नहीं नहीं, ऐसा ऐसा नहीं करना है, दोनों टाइम करना है, ठीक है। और खाना खाने के बाद कुल्ला ज़रूर कर लेना है, कुल्ला कर लोगे फ्रेश रहेगा मुंह, ठीक है। और मुंह का ध्यान रखा करो, अपनी ओरल हेल्थ पे ध्यान रखा करो अपना। नंबर फोर grooming टिप है कि अपने बालों की केयर करा करो, अपने बालों की अच्छे से केयर करा करो। कैसे करनी है मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बनाई है, ऊपर आई बटन में आ रही है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। कई बार कई बार तो मतलब आई बटन भी नहीं मिलता है, पहले तो मोबाइल मुझे भी नहीं मिलता था, यूट्यूब ने इधर उधर कर दिया था, तो अभी नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके भी चेक कर सकते हो, वहाँ पे मिल जाएगी और ऊपर भी मिल जाएगी। नंबर पाँचवा जो टिप है वो ये है कि अपनी स्किन की केयर करनी बहुत ज़रूरी है। grooming में अपनी स्किन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी आती है, और तुम्हें भी पता होगा कि हमारी स्किन ही मतलब हमारा Face ही, हमारी स्किन ही सब कुछ है। किसी के सामने इंप्रेशन जमाने के लिए सबसे पहले वो हमारा Face ही देखता है, है ना। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए अच्छे से Face वॉश करो, उसके बाद टोनिंग करो, मॉइस्चराइज़र लगाओ और सन प्रोटेक्शन रखो, अपने Face को सनस्क्रीन यूज़ करो अच्छे से। इसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, नीचे डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई आई बटन में, ठीक है। नंबर सिक्स है हमारे कपड़े। और कपड़े तो मतलब grooming में कपड़े तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि अगर कपड़े अच्छे नहीं हैं तो फिर तो चाहे तुम मुँह अच्छा बनाओ, शक्ल अच्छी बनाओ, जो मर्जी बनाओ, तब अच्छा इंप्रेशन किसी पे भी नहीं जाएगा। इसलिए कपड़ों की अच्छी मिक्स एंड मैच करने की नॉलेज आनी चाहिए कि क्या कपड़ा किसके साथ सही जाएगा, ठीक है। अगर तुम बोलोगे तो मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा। और अच्छे से प्रेस होने चाहिए, आयरन होने चाहिए तुम्हारे क्लोथ, ठीक है। ऐसे नहीं है कि मतलब ऐसे वो ना श्रिंकेज बढ़ रखी है, वो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। वो तो बिल्कुल ही घटिया वाला इंप्रेशन देता है कि भाई इसने कपड़े तो अच्छे पहन रखे हैं लेकिन कैसी हालत में पहन रखे हैं। तो वो चीज़ ज़रूर होनी चाहिए, कपड़े फिट आने चाहिए हमको। ऐसे नहीं कि ढीले ढाले कपड़े पहन रखे हैं, टाइट कपड़े पहन रखे हैं पूरे, बिल्कुल सांस लेने की जगह नहीं है।
ऐसी चीज़ नहीं करनी है, ठीक है। और अच्छे से टेलर के साथ जाके मिल लो, बात करो उससे और बोलो कि हेलो भाई प्लीज़ मेरे कपड़ों को आप अच्छे से कर दो फिट, ठीक है। और फिट करके रखो अपने कपड़े, और पैटर्न्स जो हैं वो ज़्यादा ज़्यादा पैटर्न लोगो वाले चीज़ें मत पहनो, मिनिमम रखो इन चीज़ों को, क्योंकि सिंपल चीज़ वो ज़्यादा Attractive, ज़्यादा अच्छी लगती है अगर अच्छे से मिक्स एंड मैच करके रखोगे तो। नंबर सेवन टिप है, अच्छा हम लोगों ने सब ये चीज़ें कर ली है, लेकिन अगर कोई हमारे पास आता है और हम अच्छे से स्मेल नहीं कर रहे हैं तो फिर तो हमसे दूर चला जाएगा ना, फिर तो क्या किस बात की अट्रैक्टिवनेस है हमारी, ठीक है। तो सबसे पहले अच्छा दिखना है, अच्छा दिखना तो हो गया हमारा, अब अच्छा सूंघना है, सूंघनी अच्छा स्मेल करना है, ठीक है। तो उसके लिए तुम डेली नहा सकते हो, डेली नहाओ, ठीक है। हम लड़के लोग नहाते नहीं हैं, मेरे को पता है, दो तीन तीन दिन ऐसे ही रह जाते हैं, <laughs> लेकिन ये चीज़ नहीं करनी है, नहाना है, ठीक है। और डेली नहाना है, डेली अपने कपड़े चेंज करने हैं, वो पसीने की बदबू आ रही होती है उस चीज़ को ऐसे नहीं डिओड्रेंट मार के चले जाओ उसके ऊपर, नहीं ये मत करना, ठीक है। और कोई भी परफ्यूम डिओड्रेंट आप एक यूज़ कर सकते हो, बट उसी चीज़ पे नहा के साफ़ होके उसके बाद ही, ठीक है। ऐसे नहीं है कि वही पुराने कपड़े पहन रहे हो, ठीक है। कपड़े भी अपने डेली चेंज करा करो और तभी तुम तुमसे फ्रेशनेस आएगी, अच्छी स्मेल आएगी, ठीक है। अपनी ब्रेथ जो होती है चेक कर लिया करो, सौंफ खा लिया करो, और भी बहुत सारे ऐसे माउथ फ्रेशनर आते हैं वो यूज़ कर लिया करो, ठीक है। तो इलायची यूज़ कर लिया करो, इलायची भी बेस्ट है। अच्छा हम लोग अभी अच्छा दिख गए, अच्छा लग गए, अच्छा स्मेल भी कर गए, सब कुछ हो गया, लेकिन अगर हमारा बॉडी जेस्चर जो है वो सही नहीं है, ठीक नहीं है, तो उसकी वजह से तो हमारा जो है कॉन्फिडेंस में भी बैंड बज जाएगी और grooming में भी बैंड बज जाएगी। फिर तो कितना भी ग्रूम करके रखो अच्छा कुछ इंप्रेशन नहीं जमेगा, ठीक है। उसके लिए जेस्चर जो है वो बॉडी का सही होना चाहिए। अगर गलत है बॉडी जेस्चर तो ऊपर आई बटन में फिर से वीडियो दे दी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो दे दी है, वो इसके बाद देख लेना, ठीक है। लास्ट स्टेप की बात कर लेते हैं। अब हम अच्छा दिख भी गए हैं, अच्छा लग भी गए हैं, अच्छा सूंघ भी रहे हैं, मतलब सूंघ नहीं मतलब अच्छे स्मेल कर रहे हैं, सब कुछ हो गया। ऊपर ऊपर से निकले हमने बाल भी काट दिए हम लोगों ने, पूरा अच्छा बन गए, स्मेल से भी बहुत अच्छी आ रही है, खुशबू आ रही है, ठीक है। लोग ऐसे खींचे जा रहे हैं हमारी तरफ। लेकिन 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 जब आपके पास लोग आ गए, अगर आप में कॉन्फिडेंस नहीं है, अगर आप खुद से प्यार नहीं करते हो, आप नहीं जानते हो अपने आप को, तो फिर आपकी जो है grooming का कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि जब आपको एक्चुअल में कोई पर्सन जानेगा ना, तो उसके बाद आपका जो है रियलिटी उसको पता चलेगी कि यार नहीं यार ये तो ना, ये तो अंडर कॉन्फिडेंट लग रहा है और ये ज़्यादा सही नहीं लग रहा है मुझे, ठीक है, ये तो खुद से प्यार नहीं करता है। तो खुद से प्यार करना सीखो, ठीक है। ये चीज़ मैं बताता हूँ अपने इस चैनल में, ठीक है। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। चैनल को सब्सक्राइब करके ना बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना। इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक होता है ख़त्म होता है, ठीक है। अपने आप को अच्छे से ग्रूम करके रखो और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। अगर कुछ भी पूछना है, कोई भी किसी चीज़ के भी रिलेटेड पूछना है, ठीक है, मुझसे पूछ सकते हो। शर्माया मत करो यार, इंस्टाग्राम पे फॉलो किया करो, नीचे आ रहा है, ठीक है, फॉलो कर दिया करो, ठीक है। और बाकी आ, मैं चलता हूँ, ये सारी वीडियो चेक करो। Bye guys.